तो Hello guys, in this session we will discuss about the, the most important concept of the chemical bondings, right, of the chemical bonding. तो यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे, इस क्वेश्चंस में अगर आप देख रहे होंगे तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको CSIR NET, IIT JAMs और GATE के अंदर पूछे जाते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको किस टाइप से सॉल्व करना चाहिए, राइट। तो कभी ना कभी आ, कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं जो हमें रिमाइंड करके रखना पड़ता है कि कौन से क्वेश्चंस के लिए हमें कौन से कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना चाहिए। तो ये क्वेश्चंस में आप देखिए, ये क्वेश्चंस काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस है। जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं स्ट्रक्चर्स वाले, जिसकी हाइब्रिडाइजेशंस आपको निकालनी है, इसमें आपको सिंपल बोरॉन की हाइब्रिडाइजेशंस निकालनी है, BORON ATOM की HYBRIDIZATION निकालनी है कि कितने बोरॉन की HYBRIDIZATION कितनी है, ये आपको पूछी गई है। तो अगर ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं तो आपको कौन से कंसेप्ट को अप्लाई करना चाहिए, आपको कौन से कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना चाहिए। तो पहले आप क्वेश्चंस को अच्छे से रीड कीजिए और मुझे कमेंट में आंसर दीजिए कि इसका आंसर क्या होने वाला है। तो आपके पास वन मिनट है, वन मिनट के अंदर आप इजीली आंसर दे सकते हो। मैं पहले देखना चाहता हूँ कि आपके माइंड के अंदर कौन सा कॉन्सेप्ट की बेस पर ये क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है। तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मुझे बताएं कि यहाँ पे कौन से कॉन्सेप्ट अप्लाई हुआ है और इसका आंसर कौन सा होगा। The answer is first, second, third और फोर्थ, और आपने किसकी बेस पर इस क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। उसके बाद हम देखेंगे कि हमें किस बेस पर इस क्वेश्चंस को सॉल्व करना था। तो ज़रूर कमेंट करें। आपके पास 35 दिया है, 31, 30, ये सेकंड्स बचे हैं जिससे आप अपने कंसेप्ट को अप्लाई कीजिए, रिकॉल कीजिए कि यहाँ पे आप कौन से कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने वाले हैं। ठीक है, तो वन मिनट इनफ होता है कोई भी क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। जब भी हम CSIR NET की बात करते हैं या GATE की बात करते हैं तो वन मिनट इज़ इनफ. ठीक है, तो इससे ज़्यादा आप टाइम नहीं ले पाओगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और काफ़ी इजी है। अगर आप थोड़ा सा लॉजिकली भी जाते हो तो इसका आंसर आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो देखिए अब यहाँ पे हम कौन सा कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे। जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं तो आपको देखना पड़ेगा स्ट्रक्चर को, और आपने स्ट्रक्चर लिख लिया है, पहले आपने स्ट्रक्चर को लिख लिया है B four O five N O H by four two negative. अब जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं तो ओ एच फाइव दिया है, ठीक है, ओ एच फोर दिया है और ऑक्सीजन आपको फाइव दिया है, और ये ऑक्सीजन के मीनिंग होते हैं, ये ऑक्सीजन कहीं ना कहीं कहाँ पे है, ब्रिजिंग पोजीशन पे।
तो ऐसे अगर ऑक्सीजन आपको दिख रहा है जहाँ पे हम बोलेंगे ओ टू, ओ फाइव, तो ये समझ जाना कहीं ना कहीं ये कहाँ पे एग्जिस्ट करेंगे, they exist in the bridging position. और ऑब्वियसली ओ एच है तो ओ एच कहाँ पे एग्जिस्ट करेंगे, टर्मिनल साइट, टर्मिनल साइट। तो अगर आप इसका स्ट्रक्चर बनाते हो, स्ट्रक्चर बनाओगे तो फोर बोरॉन आपके पास प्रेजेंट है। तो मैं सिंपली फोर बोरॉन लिखता हूँ, ये आपके फोर बोरॉन एटम है, राइट। और थोड़ा इजी करके लिखे तो इस टाइप से लिखे जिससे आपको और ज़्यादा समझ में आ जाएगा। One two three and four. Oxygen कितने हैं, the oxygen, this oxygen is five, इसका मतलब five oxygen bridging, one two three four and five. OH कहाँ पे होंगे, टर्मिनल पोजीशंस पे, तो टर्मिनल पोजीशंस पे आप OH लिख सकते हो, this OH, OH, OH और OH। बोरॉन की वैलेंसी थ्री है बट यहाँ पे फोर हो रही है, यहाँ पे निगेटिव आ जाएगा, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, निगेटिव, ठीक है, जो यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर में दिया है टू निगेटिव, ठीक है। ये बोरॉन कितने हैं, थ्री है। अब इसकी HYBRIDIZATION हम निकाल लेते हैं। HYBRIDIZATION क्या कैसी होती है, the number of bond pair plus lone pair, number of sigma bond plus lone pair. तो यहाँ पे number of sigma bond is one, two sigma bond, three sigma bonds, और total number of three sigma bonds है तो थ्री इलेक्ट्रॉन्स पेयर होंगी और थ्री इलेक्ट्रॉन्स पेयर की HYBRIDIZATION क्या आती है, sp2। और if hybridization is sp2, geometry is trigonal planar, तो ये क्या होगा, ट्राइगोनल प्लेनर। यहाँ पे देखिए number of sigma bonds one two three और फोर, फोर सिग्मा बॉन्ड्स और फोर सिग्मा बॉन्ड्स के कितने इलेक्ट्रॉन्स पेयर हो जाएंगे, फोर इलेक्ट्रॉन्स पेयर, और फोर इलेक्ट्रॉन्स पेयर की HYBRIDIZATION आ रही है sp3। और if hybridization is sp3 तो ज्योमेट्री इज टेट्राहेड्रल। तो आपके पास कितने टेट्राहेड्रल्स है, ये भी आपका टेट्राहेड्रल हो जाएगा और sp3 hybridise, ये क्या हो जाएगा sp2 and trigonal planar. तो नंबर ऑफ बोरॉन sp2 वाले कितने हैं, टू है। नंबर ऑफ बोरॉन sp3 वाले कितने हैं, टू है। तो हम बोल सकते हैं कि आंसर आपका क्या हो सकता है, द आंसर मस्ट बी, यहाँ पे आपको दिया गया है फर्स्ट ऑप्शन में कि all four boron atoms are trigonal planar, ऐसा नहीं हो सकता है, तो ये तो इनकरेक्ट हो चुका है, दिस इज इनकरेक्ट। सेकंड ऑप्शन देख रहे हैं, one boron atom is the tetrahedrals and other three boron atom is the trigonal planar, तो ये भी नहीं होगा।
Next the three boron atom is the tetrahedrals and one is the trigonal planar, ये भी नहीं हो सकता है। तो रिमेनिंग बचा है two boron atom is the tetrahedrals and two is the trigonal. ठीक है, तो इसकी बेस पर हम क्या कर सकते हैं, इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं स्ट्रक्चर्स की बेस पे कि आपका आंसर क्या होगा। तो ये है आपका सिंपली BORAX स्ट्रक्चर और इसमें आपको पूछे जाते हैं HYBRIDIZATION OF BORON, या फिर पूछे जाते हैं ज्योमेट्री ऑफ BORON की, दो BORON की ज्योमेट्री क्या होगी और अदर दो BORON की ज्योमेट्री क्या होगी। ठीक है, तो डिफरेंट टाइप के बोरो BORAX आपके पास है जिसकी आपको स्ट्रक्चर पूछा जाता है और समटाइम आपको उसकी HYBRIDIZATIONS भी पूछी जाती है। तो इस टाइप से आप क्या कर सकते हो, इस क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चंस था और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस था जो आपने देखा है। थोड़ा सा लॉजिक अप्लाई करना था कि ये जो O5 है, इस O5 के मीनिंग क्या होते हैं, कहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, OH कहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, ये आपको पता होना, आप उससे ईजिली स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर पाएंगे बिकॉज सारी चीज़ें आपकी सेटिस्फाइड हो रही है। तो इस टाइप से आपको क्या करना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। If you like the video please like, share and subscribe.